नमस्कार दोस्तों आज हम ट्रावेल इपास के इसे डाउनलोड करेंगे अगर आप डॉबल वैक्षिन ले लिए है तो अभी आप देखिए इधर से ये लिंक आप कॉपी कीजिए जो लिंक में डेस्परिशन में दे दूँगा इसके बाद इधर आये गोगल कुरूम उपन क किजिए आने के बाद इधर वो पेस्ट कर दिजिए ओ लिंक पेस्ट करने के बाद आपको ऐसा एक पेज उपन होगा साइन इन टू इनवर्चाल पास उसमें आप क्लिक किजिए ये पेज क्लिक करने के बाद आपको एक ऐसा पेज उपन हो जाएगा ये पेज आ गया इधर आप establishment citizen आप citizen में जाए citizen में जाने के बाद fail option universal fast form double vaccinated citizen वो जो fail option है उसको click किजिए click करने के बाद आप जो registereded mobile number है वेक्षिन लिए other वो number इधर entry किजिए जो अपना registereded mobile number आरोगे सेक्ट में किये उसके बाद उसमें एक OTP आएगा है वो OTP इधर डालिए OTP डालने के बाद submit option को click किजिए submit करने के बाद इधर आप देख सकते आपका नाम आ गया और mobile number बेनिफेंसी number और date शेकेंड डूज आ गया इधर आप contact details में आये आनेक बाद इधर upload photo आपका एक pass में photo लगेगा वो फटो को आप अहले upload कर दीजिए इधर आप क्लिक किजिए upload photo में click किजिए अभी मैं click कर रहा हूं upload photo में जिससे आप upload में photo click करेंगे आपको एक page ऐसे आ जाएगा कि photo आपका कि इधर है वो photo double click करेंगे आप देख सकते है मेरा photo इधर आ गया आने के बाद इधर agreement उनका accept कर देने का और उसके बाद apply कर लेने का apply होने के बाद आपको देखिए एक confirmation message आएगा उसमें आप आप भी देख सकते है इधर आ गया आपको आपको पास होता है आप कितने बार भी ट्राइ करेंगा आपको आपको एरर दिखेगा आपको ऐसे एक message आएगा अब भी आप उसको back किजिए back करने के बाद आप उधर देख सकते हैं आपको भी एक message भी आएगा इसे कि pass can be issued after 14 days of second vaccine आप ऐसे अपना traveling universal pass डाउनलोड कर सकते हैं थैंक्स पर वाचिंग प्लेश त्स्क्राब्स अब्सक्राब थैंक्स